Welcome to exam Vivechna. दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम अपने इस चैनल पर डिस्कस कर रहे हैं nta net hindi के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को। तो इस वीडियो से पहले हमने इसके बहुत से पार्ट्स को डिस्कस कर लिया है। अगर अभी तक आपने उन्हें नहीं देखा है तो आप उन्हें भी देख सकते हो, उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसी के साथ अगर अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप, फेसबुक और टेलीग्राम ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हो तो उनके साथ भी आप जुड़ सकते हो, उनका लिंक भी आपको दे दिया गया है। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो प्रश्न रहेंगे तो ये होंगे 2018 में पूछे गए थे। तो जो यहाँ पर पहला प्रश्न है तो ये है, सिद्धों और योगियों की रचनाओं का जीवन की स्वाभाविक अनुभूतियों और दशाओं से कोई संबंध नहीं है, अतः ये अतः वे साहित्य के अंतर्गत नहीं आती हैं। तो जो ये कथन है किसका है, तो बताना है हमें किसका कथन है ये। तो ये कथन रहेगा विकल्प डी आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने यह कथन अपने हिंदी साहित्य के इतिहास उन्नीस सौ उनतीस में वर्णित किया है, वहाँ पर इसके बारे में बताया है। अगला जो क्वेश्चन है, इसमें जो एक तरफ पंक्तियाँ पूछी गई है और दूसरी तरफ उनके रचनाकार के बारे में बताया गया है। तो आपको बताना है कि जो पंक्तियाँ हैं किसकी हैं। तो चलिए एक को दो के साथ सुमेलित करते हैं। तो यहाँ पर जो पूछा गया है कि जो पंडिय सहल सतवखानी, ये बताना है कि किसकी पंक्ति है। तो जो ये पंक्ति रहेगी आपकी, तो ये होगी विकल्प तीन सरहप्पा की। तो चलिए देखते हैं ए का तीन के साथ कहाँ मिलान होता है। तो जो विकल्प डी है यहाँ पर ए का तीन के साथ मिलान हो जाता है, तो इसके अनुसार सही विकल्प डी होगा। तो बाकी को भी मिला लेते हैं। तो जो दूसरा है नौलख पात्री आगे नाचे, तो जो ये पंक्ति रहेगी तो ये होगी गोरखनाथ की। इसी प्रकार आगे देखते हैं, आगे है बारह बरस ले कुकर जीवे, तो ये पंक्ति किसकी होगी, तो ये होगी जगनी की। आगे है बजिए घोर निशान रान चौहान चहुदिस, तो ये पंक्ति किसकी है, तो ये चंदबरदाई की है। तो यहाँ पर फिर से आपको पंक्तियों के बारे में बता देता हूँ। पंडिय सल सतबखानी, ये पंक्ति होगी सरहप्पा की। अगली जो पंक्ति है नौलख पात्री आगे नाचे, तो ये गोरखनाथ की पंक्ति होगी। आगे है बारह बरिस ले कुकर जीवे, तो ये पंक्ति जगनी की होगी। अंतिम है बजिए घोर निशान रान चौहान चहुं दिस, तो ये पंक्ति चंदबरदाई की होगी। तो इस प्रकार यहाँ पर जो सही विकल्प होगा तो वो होगा विकल्प डी। अगला जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है सिद्ध साहित्य के अंतर्गत चौरासी सिद्धों की वे साहित्यिक रचनाएं आती हैं जो, तो बताना है कि वो कौन सी हैं। तो ये होंगी आपकी विकल्प डी, तत्कालीन लोकभाषा हिंदी में लिखी गई। तो ये होगी सिद्ध साहित्य के अंतर्गत चौरासी सिद्धों की वे रचनाएं आती हैं जो तत्कालीन लोकभाषा हिंदी में लिखी गई थी। इस प्रकार यहाँ पर प्रश्न संख्या तीन का सही विकल्प डी होगा। अगला जो क्वेश्चन है इसे देखते हैं।
अगला क्वेश्चन भी पंक्तियों और उसके रचनाकारों के साथ सुमेलित करने वाला है। एक तरफ पंक्तियां दी गई है और दूसरी तरफ उसके रचनाकार दिए गए हैं। तो चलिए पंक्तियों को मिलाते हैं। तो जो नगर बाहिर डोम्बी नाचे, तो ये बताना है कि जो ये पंक्ति है नगर बाहिर डोम्बी तोहरी कुड़िया छाई, बताना है कि ये पंक्ति किसकी होगी। तो ये होगी कन्हप्पा की। तो यहाँ पर चलिए विकल्प को मिलाते हैं। ए का दो के साथ कहाँ मिलान होता है, तो जो विकल्प एक है यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर जो ए है इसका सही उत्तर दो है, तो सही मिलान ये होगा आपका। अगली पंक्तियों को मिलाते हैं। काया तरुवर पंच विडाल, तो जो ये पंक्ति रहेगी तो ये लुईपा की होगी। अगला जो प्रश्न है या पंक्ति है कड़ुआ बोल ना बोलिस नारी, तो ये किसकी होगी? ये नरपति नाला की होगी। अगली पंक्ति है मोरा जोबना नवेल रभयो है गुलाल, तो ये पंक्ति किसकी है? ये है अमीर खुसरो की। बहुत ही प्रसिद्ध पंक्तियां हैं ये। तो एक बार आपको फिर से स्पष्ट तौर पे बता देता हूँ। नगर बाहिरे डोम्बी तोहरी कुड़िया छाई, तो ये पंक्ति होगी कन्हप्पा की। उसके पश्चात काया तरुवर पंच बिडाल, तो ये पंक्ति लुईपा की होगी। अगली जो पंक्ति है कड़ुआ बोल ना बोलिस नारी, तो ये नरपति नाला की पंक्ति होगी। अंतिम पंक्ति है मोरा जोबना नवेल रभयो है गुलाल, तो ये पंक्ति खुसरो की होगी। तो सही विकल्प यहाँ पर ए होगा। अगला क्वेश्चन है ये पांच है, इसमें पंक्तियां पूछी गई है। घोर अंधारे चंदमणि जिमी उज्जव करी, परम महासुख एकू कणे दुरई अशेष हरी। तो उपयुक्त दोहे में महासुख का संबंध किससे संबंधित होगा, तो बताना है यहाँ पर। तो यहाँ पर जो इसका सही विकल्प रहेगा तो ये होगा सी। सी के अंतर्गत जो जो आते हैं उन्हें देखते हैं जो महासुख से संबंधित होंगी। तो पहला तो यहाँ पर आएगा महासुख, महासुख का तत्सम रूप है, बिल्कुल सही होगा। उसके पश्चात है महासुख वज्रयानियों का पारिभाषिक शब्द है, तो ये भी बिल्कुल सही कथन होगा। इसके पश्चात है प्रज्ञा और योग से महासुख की दिशा संभव है, तो ये भी सही होगा। अंतिम है महासुख निर्वाण प्राप्ति में बाधक है, तो दोस्तों ये कथन सरासर गलत होगा। तो इस प्रकार यहाँ पर जो सही विकल्प रहेंगे महासुख के संबंध में, तो ये होगा एक, दो और तीन। तो जो ये विकल्प तीन में बिल्कुल सही होंगे। अगला क्वेश्चन है छः, इसमें पूछा गया है आदिकालीन काव्य ग्रंथों में कथा कहने की परंपरा को लक्ष्य करके पृथ्वीराज रासो के संदर्भ में किस आलोचक ने लिखा है कि कथा की परीक्षा इतिहास की दृष्टि से नहीं काव्य की दृष्टि से होनी चाहिए, पुरानी कथाएं काव्य ही अधिक हैं, इतिहास वे एकदम नहीं। तो ये जो कथन होगा बताना है किसका होगा, मुनिजिन विजय, राहुल सांकृत्यायन, हजारी प्रसाद द्विवेदी या विश्वनाथ प्रसाद द्विवेदी।
तो यहाँ पर जो सही विकल्प रहेगा छः का तो वो होगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं कि कथा की परीक्षा इतिहास की दृष्टि से नहीं, काव्य की दृष्टि से होनी चाहिए। पुरानी कथाएं काव्य ही अधिक हैं, इतिहास भी एकदम नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पर सी होगा। अगला जो प्रश्न है यह है सात, इसमें पूछा गया है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के हिंदुओं, मुसलमानों, सामंतों, शहरों शहरों सेना के सिपाहियों और लड़ाइयों का जीवंत और यथार्थ वर्णन किस कृति में हुआ है? तो आपको बताना है कि इसका सही उत्तर क्या होगा। तो आपको जितने भी प्रश्न मैं पूछता जाता हूं, अगर आपको इनके उत्तर आते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में निरंतर प्रश्नों के उत्तर भी बता सकते हो हमारे साथ साथ। तो विकल्प में है यहाँ पर हमीर हमीर काव्य, उसके पश्चात है कीर्ति कौमुदी, कीर्ति पताका या कीर्तिलता है। तो बताना है कि यहाँ पर कौन सा विकल्प सही होगा। तो जो सात का सही विकल्प होगा तो वो होगा डी, कीर्तिलता। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कीर्तिलता में कहा है कि चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के हिंदुओं, मुसलमानों, सामंतों, शहरों, सेना के सिपाहियों और लड़ाइयों का जीवंत और यथार्थ वर्णन इस कृति में हुआ, कीर्तिलता में इसका वर्णन किया गया है। अगला जो क्वेश्चन है यह है आठ, इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित लेखकों को उनकी रचनाओं के साथ सुमेलित कीजिए। तो चलिए सूची ए का मिलान सूची दो के साथ करते हैं। तो सूची ए में जो पहला है विजय सेन सूरी, तो बताना है कि इनकी कौन सी रचना होगी विकल्प के अनुसार। तो यहाँ पर विजय सेन सूरी की रचना होगी रेवंत गिरिरास, ए का ए के साथ सुमेल हो जाता है। अगला है नरपति नाहल, इनकी जो रचना होगी तो ये होगी बिसल देव रासो, नरपति नरपति नाहल की बिसल देव रासो होगी। उसके पश्चात है शालिभद्र सूरी, तो इनका जो मिलान होगा तो ये भरतेश्वर बाहुबली रास के साथ हो जाएगा। अगला है आसगु, इनका जो मिलान होगा तो ये होगा चंदनबाला रास के साथ। तो इस प्रकार यहाँ पर जो सही विकल्प रहता है तो वो होगा विकल्प बी या कूट बी। ए का तीन, ए का एक, बी का तीन, सी का दो और डी का चार। तो चलिए मिलान करते हैं या स्पष्ट तौर पे आपको बता देता हूँ किसका क्या होगा। जो रेवंतगिरी रास रचना होगी इसके रचनाकार होंगे विजय सेन सूरी। इसके पश्चात जो भरतेश्वर बाहुबली रास होगा तो इसकी इसके रचनाकार होंगे शालिभद्र सूरी। इसके पश्चात है बिसलदेव रासो, इसके रचनाकार होंगे नरपति नाल और जो चंदन बाला रास है इसके रचनाकार होंगे आसगु। इस प्रकार यहाँ पर विकल्प भी बिल्कुल उचित होगा। अगला जो क्वेश्चन है ये नौ है, इसमें पूछा गया है कि सिद्धों में प्रचलित महामुद्रा शब्द का अभिप्राय है।
तो यहाँ पर जो सही विकल्प होगा आपको बताना है कि सही विकल्प इनमें से कौन सा होगा। तो विकल्प में है सिद्धि हेतु आसन का एक रूप, विकल्प बी है सिद्धि हेतु की जाने वाली एक क्रिया, विकल्प सी है सिद्धि प्राप्त हेतु स्त्री संसर्ग और विकल्प चार है सिद्धि प्राप्त हेतु स्त्री से विरक्ति। तो बताना है कि सही विकल्प कौन सा होगा। तो ये होगा विकल्प सी, सिद्धि प्राप्त हेतु स्त्री संसर्ग। सिद्धों में प्रचलित महामुद्रा शब्द का होगा, शब्द का अर्थ होगा सिद्धि प्राप्त हेतु स्त्री से संसर्ग। सी सही विकल्प रहेगा यहाँ पर। हाँ दोस्तों, अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो इसे लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक शेयर से हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। इसका अवश्य ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यह है दस। इसमें जो पूछा गया है कि रचनाकाल के अनुसार निम्नलिखित रचनाओं का सही अनुक्रम क्या होगा। तो यहाँ पर जो सही अनुक्रम रहेगा तो वो विकल्प सी होगा, अर्थात सी होगा। तो चलिए देखते हैं कैसे। सबसे पहले जो रचना आएगी वो है कुवली माला कथा, उसके पश्चात राहुल बेल, उसके पश्चात उक्ति व्यक्ति प्रकरण और सबसे अंत में वर्ण रत्नाकर। सही विकल्प यहाँ पर सी होगा। अगला क्वेश्चन है ग्यारह, इसमें पूछा गया है पुरुष परीक्षा किस कवि की रचना है। अच्छा प्रश्न है दोस्तों, अक्सर परीक्षा में रिपीट होता रहता है। ये जो प्रश्न पत्र मैं यहाँ पर आपको करवा रहा हूँ ये सिर्फ ना केवल आपके लिए एंटी लेट nta net Hindi के लिए ही लाभदायक नहीं है, अपितु यह आपकी हर एक हिंदी साहित्य परीक्षा के लिए लाभदायक होंगे, जैसे कि पीजीटी, टीजीटी, एलटी ग्रेड इत्यादि। तो इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा। प्रश्न है पुरुष परीक्षा किस कवि की रचना है। तो यहाँ पर सही विकल्प रहेगा आपका विकल्प सी, विद्यापति की। ग्यारह का सही विकल्प सी होगा। पुरुष परीक्षा किस कवि की रचना है? तो जो पुरुष परीक्षा रचना होगी तो यह है आपके विद्यापति की रचना होगी। सही विकल्प यहाँ पर सी रहेगा। दोस्तों आपको बता दूं, अगर अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम, व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप को नहीं ज्वाइन किया है तो आप उन्हें भी ज्वाइन कर सकते हो। उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसी के साथ अगर अभी तक आपने बाकी पार्ट्स नहीं देखे हैं तो उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करवाया जाएगा। हाँ, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यह है निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान पृथ्वीराज रासो को सर्वथा अप्रमाणिक ग्रंथ मानने वालों में शामिल नहीं है? नहीं है पूछा गया है, इसलिए आपको ये ध्यान रखना है। तो यहाँ पर जो विकल्प के अनुसार सही विकल्प रहेगा तो वो होगा विकल्प बी, मोहनलाल विष्णुलाल पांड्या। बी सही विकल्प होगा बारह का। अगला क्वेश्चन है, मोरा जोबना नवेलरा भयो है गुलाल, कैसे घर दीनी बक्स मोरी माल। तो यहाँ पर जो सही विकल्प होगा इन पंक्तियों का कि किसकी पंक्तियां हैं ये, तो ये होंगी आपकी विकल्प बी, अमीर खुसरो की पंक्तियां। अच्छी पंक्तियां हैं, अक्सर परीक्षा में पूछी जाती हैं ये पंक्तियां।
अगला क्वेश्चन है तेरह, इसमें पूछा गया है कि रामवृक्ष बेनीपुरी के अनुसार लेखन काल की दृष्टि से विद्यापति की रचनाओं का सही अनुक्रम क्या होगा? तो ये पूछा गया है रामवृक्ष बेनीपुरी के अनुसार। तो यहाँ पर जो चौदह का सही विकल्प रहेगा तो ये विकल्प ए होगा। सबसे पहले कीर्तिलता, उसके पश्चात भू परिक्रमा, उसके पश्चात पूर्व परीक्षा और सबसे अंत में कीर्ति पताका। जो ये चारों रचना है इस प्रकार क्रमबद्ध तरीके से आएंगी। इन्हें आगम बे पुराणे पंडित मान बहंती पक सिरिफल अलिय जिम बाहरती भ्रमयंती। तो ये जो काव्य पंक्ति है किसकी है बताना है। तो यहाँ पर जो पंद्रह का सही विकल्प रहेगा तो वो होगा विकल्प बी, कन्हप्पा की पंक्तियां हैं दोस्तों ये। अगला जो क्वेश्चन है यह है सोलह, इसमें पूछा गया है कि रचनाकाल की दृष्टि से निम्नलिखित कवियों का सही अनुक्रम क्या रहेगा। तो ये होगा विकल्प सी, अर्थात सबसे पहले आएंगे आपके स्वयंभू, उसके पश्चात पुष्पदंत, उसके पश्चात आएंगे अधहमान और सबसे अंत में हेमचंद्र। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित पात्रों को संबद्ध काव्य ग्रंथों के साथ सुमेलित कीजिए। तो चलिए इनका मिलान करते हैं। तो जो चंदा है ये होंगे आपकी चंदायन की पात्रा, एक का दो। उसके पश्चात जो है नागमती, तो ये होगी आपके पद्मावत की पात्रा। उसके पश्चात जो राजमती है तो ये होगी बिसलदेव रासो की नायिका, और जो मारवाड़ी है तो ये होगी ढोला मारू काव्य ग्रंथ की नायिका। तो इस प्रकार जो यहाँ पर सही विकल्प रहेगा तो ये होगा विकल्प एक या कूट एक, ए का दो, बी का पाँच, सी का एक और डी का तीन। चंदा है ये चंदायन की पात्रा होगी, नागमती ये पद्मावती की, और जो राजमती है यह होगी बिसलदेव रासो की पात्रा, और जो मारवाड़ी है तो ये ढोला मारू रादुहा की पात्रा होगी। इस प्रकार विकल्प ए बिल्कुल सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है डिंगल कवियों की वीर गाथाएं, निर्गुणिया संतों की बाणियां, कृष्ण भक्तिया रागानुमा भक्ति मार्ग के साधकों के पद, राम भक्तिया वैदी भक्ति मार्ग के उपासकों की कविताएं, सूफी साधना से पुष्ट मुसलमान कवियों के तथा ऐतिहासिक हिंदू कवियों के रोमांस और रीति काव्य, ये छहों धाराएं अपभ्रंश कविता का स्वाभाविक विकास हैं। तो बताना है कि जो ये महत्वपूर्ण कथन है किसका है। तो यहाँ पर जो अठारह का सही विकल्प रहेगा तो ये विकल्प पी होगा, हजारी प्रसाद द्विवेदी का कथन है ये। अगले जो क्वेश्चन है ये दिसंबर 2015 में पूछे गए थे, तो चलिए इन्हें देखते हैं। तो यहाँ पर दोहा मुख्यतः किस भाषा का छंद है? तो जो दोहा है इसे दोहा भी कहते हैं, तो बताना है ये किस भाषा का छंद है। तो 19 का सही विकल्प रहेगा यहाँ पर अपभ्रंश। जो दोहा या दुहा है यह मूलतः अपभ्रंश भाषा का छंद होगा।
अगला क्वेश्चन है बीस, इसमें पूछा गया है संदेशलो सविथरौ हूँ कहणम असमत। तो जो ये दोहा है बताना है किसका है, पूरा दोहा आप पढ़ लेना। तो जो ये दोहा होगा किसका दोहा है पूछा गया है, तो ये दोहा है आपके अब्दुल रहमान का। सही विकल्प सी होगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है इक्कीस, इसमें पूछा गया है रचनाकाल की दृष्टि से निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम क्या होगा। तो यहाँ पर सही विकल्प रहेगा आपका ए, अर्थात सबसे पहले दोहा कोश, उसके पश्चात श्रावकाचार, उसके पश्चात संदेश रासक और सबसे अंत में कीर्तिलता। अगला क्वेश्चन है इसमें बाईस है, इसमें पूछा गया है कि सूची ए को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। तो चलिए मिलान करते हैं। रचना है कुमारपाल प्रतिबोध, तो बताना है कि जो ये किसकी रचना होगी, तो ये होगी आपकी सोमप्रभ सूरी की। तो चलिए मिलान करते हैं। इसके पश्चात है प्रबंध चिंतामणि, इसके रचनाकार होंगे जैनाचार्य मेरुतुंग। अगला है कुमारपाल चरित, इसके जो रचनाकार होंगे ये हेमचंद्र होंगे। और सबसे अंत में है हमीर रासो, तो इसके रचनाकार होंगे शारंगधर। एक बार फिर से बता देता हूँ, कुमारपाल प्रतिबोध के होंगे सोमप्रभ सूरी, प्रबंध चिंतामणि के होंगे जैनाचार्य मेरुतुंग और कुमारपाल चरित के होंगे हेमचंद्र और जो हमीर रासो है इसके रचनाकार होंगे शारंगधर। तो ये जो मिलान होगा ए का तीन, बी का दो और सी का एक और डी का पाँच, तो ये होंगे कूट एक में। तो सही विकल्प यहाँ पर कूट ए होगा। अगला क्वेश्चन है तेईस, इसमें पूछा गया है बालचंद बिजवाई भाषा दुहू नहीं लग गई दूजन हासा। तो जो ये काव्य पंक्ति है किसकी है, तो ये बताना है। तो जो ये काव्य पंक्ति रहेंगी तो ये होंगी आपकी विद्यापति की। तेईस का सही विकल्प सी होगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है चौबीस, इसमें पूछा गया है किस रासो काव्य की कथा का वर्णन शुक और शुकी के द्वारा किया गया है। तो यहाँ पर सही विकल्प ए होगा पृथ्वीराज रासो की। चौबीस का सही विकल्प ए रहेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये है पच्चीस, इसमें पूछा गया है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार घत्ता शब्द का व्यवहार मूलतः किस अर्थ में होता है। घत्ता शब्द का व्यवहार मूलतः किस अर्थ में होता है। अच्छा प्रश्न है दोस्तों। तो यहाँ पर जो पच्चीस का सही विकल्प रहेगा तो ये होगा विकल्प सी, छेदन के अर्थ में। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, तो यहाँ पर पूछा गया है कि सूची ए को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। तो चलिए मिलान करते हैं। राठौड़ारी ख्यात जो ये रचना है तो इसका मिलान होगा आपके दयालदास के साथ। सही विकल्प यहाँ पर ए का पाँच होगा। तो चलिए ढूंढते हैं किस कोट में ए, ए का पाँच होगा, तो सिवाय बी के किसी और में नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर रहेगा तो ये पाँच होगा। बाकी रचनाओं का भी मिलान कर देते हैं। जो विराट पुराण है तो इसका मिलान हो जाएगा आपका गोरखनाथ के साथ। इसी प्रकार पुष्पदंत इसका जो मिलान करते हैं तो ये होगा आपका तीन उत्तर पुराण के साथ। जो उत्तर पुराण है ये पुष्पदंत की रचना है। इसी प्रकार जो जिनदत्त सूरी की रचना रहेगी तो ये होगी उपदेश रसायन रास। तो सही विकल्प यहाँ पर दो हो जाएगा। तो इस प्रकार यहाँ पर जो सभी कोट आपके बी के अनुसार सुमेलित होंगे। अगला क्वेश्चन है, महापंडित राहुल सांकृत्यायन ने इनमें से किस कवि को हिंदी का पहला कवि माना है? तो ये आपकी होगा सही विकल्प, विकल्प बी सरहप्पा या सरहप्पा। सत्ताईस का सही विकल्प यहाँ पर बी होगा। अगला क्वेश्चन है, संदेशलो सबिथरौ पई मई कहणु ना जाई, जो ये पंक्ति है बताना है किसकी है? तो ये पंक्ति रहेगी आपकी बी अधमान की पंक्ति, बी सही विकल्प रहेगा यहाँ पर। हमने इसे पीछे डिस्कस करा था, अगर अभी आपने वीडियो को ध्यानपूर्वक देखा होगा तो पिछले प्रश्नों में हमने इसे अवश्य डिस्कस किया हुआ है। तो अट्ठाईस का सही विकल्प यहाँ पर बी रहेगा। अगला जो क्वेश्चन है उनतीस, इसमें पूछा गया है कि कबीर की अपेक्षा खुसरो का ध्यान बोलचाल की भाषा की ओर अधिक रहा है। तो जो ये कथन है बताना है किस विद्वान का है। तो यहाँ पर जो सही विकल्प रहेगा तो ये हो गए आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अगला क्वेश्चन है तीस, इसमें पूछा गया है प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित रचनाओं का सही अनुक्रम क्या रहेगा। विकल्प में आपका जो सही विकल्प होगा थर्टी का, तो ये होगा विकल्प डी। सबसे पहले आएगा श्रावकाचार ग्रंथ, उसके पश्चात भरतेश्वर बाहुबली रास, उसके पश्चात चंदनवाला रास और सबसे अंत में रेवंतगिरी रास। तो तीस का सही विकल्प यहाँ पर डी होगा। अगला और अंतिम प्रश्न है आज का, इसमें देखते हैं, इसमें भी सूची ए को सूची दो के साथ सुमेलित करना है। तो चलिए सुमेलित करते हैं। तो यहाँ पर जो जय जय मयंक जस चंद्रिका रचना है, इसका जो मिलान रहेगा तो ये होगा मधुकर कवि के साथ। तो चलिए देखते हैं किस कूट में ए का दो होगा। तो ए का दो है आपका विकल्प बी में। इसके पश्चात जो पृथ्वीराज रासो है तो इसके रचनाकार होंगे चंदबरदाई। आगे है श्रावकाचार, तो ये जाएगा देवसेन के पास। इसके पश्चात नेमिनाथ रास, तो ये जाएगा विकल्प तीन सुमति गणी के पास। तो एक बार फिर से बता देता हूँ, जयमंक जसचंद्रिका तो ये मधुकर कवि की रचना है। पृथ्वीराज रासो तो ये चंदबरदाई की रचना होगी। श्रावकाचार देवसेन की रचना होगी और नेमिनाथ रास ये आपके सुमति गणी की रचना होगी। तो यहाँ पर जो सही विकल्प रहेगा तो वो विकल्प होगा।
तो दोस्तों जैसा
कि आपको पता है हम अपने इस चैनल पर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं। तो जितने भी क्वेश्चन हैं हम इन्हें क्रमबद्ध तरीके से डिस्कस करते रहेंगे जब तक आपका एन टी ए नेट का पेपर नहीं हो जाता है, क्योंकि आपको पता ही होगा जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होते हैं।
तो इसी से आपके आगे के क्वेश्चन भी बन जाते हैं, आपको एक पैटर्न भी पता चल जाता है। सबसे पहले आपको बता दूं, अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम और WhatsApp Group के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप हमारे टेलीग्राम और WhatsApp Group के साथ भी जुड़ सकते हैं, उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हाँ दोस्तों, वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। जो हमारी टीम के द्वारा पीडीएफ लॉन्च की गई है तो आप उन्हें भी खरीद सकते हो।
हमारी टीम के द्वारा
पीडीएफ लॉन्च की गई है तो आप उन्हें भी परचेज कर सकते हो। अगर आपको नहीं खरीदना है तो आपको व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या वीडियो के अंत में आपको ये प्रोवाइड कर दिया जाएगा नंबर किसमें जाकर आप पीडीएफ को परचेज कर सकते हो। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहली जो पंक्ति या प्रश्न है, पंडिय सहल सत बखानिया देही बुद्ध बसंत ना जानिए। तो जो ये पंक्ति है बताना है किसकी पंक्ति है, तो ये पंक्ति रहेगी आपकी सरहपा की। सही विकल्प यहाँ पर विकल्प ए होगा। बत्तीस का सही विकल्प ए होगा। अगला क्वेश्चन है तैंतीस, इसमें पूछा गया है आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है। सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि ये कथन किसका है, तो ये कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। और किस कवि के संबंध में ये कथन कहा गया है, तो ये कहा गया है आपके विकल्प बी विद्यापति के संबंध में। तैंतीस का सही विकल्प यहाँ पर बी होगा। अगला जो क्वेश्चन है ये है, मैथिली हिंदी में रचित गद्य की पहली पुस्तक कौन सी है? तो जो चौंतीस होगा इसका सही विकल्प रहेगा वर्ण रत्नाकर। जो मैथिली हिंदी में रचित गद्य की पहली पुस्तक है ये है वर्ण रत्नाकर। अगला क्वेश्चन है पैंतीस, इसमें पूछा गया है राजमती इनमें से किस काव्यकृति की नायिका है? तो दोस्तों अगर आपने हमारी इस सीरीज को कंटिन्यू देखा होगा तो इस प्रश्न को हमने पीछे भी डिस्कस किया था, तो ये देखिए रिपीट हो गया है प्रश्न फिर से। तो जो राजमती होगी तो ये होगी आपकी बीसलदेव रासो की नायिका या मुख्य पात्रा। तो पैंतीस का सही विकल्प यहाँ पर सी रहेगा। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर, तो ये क्वेश्चन पूछे गए हैं दिसंबर 2014 की परीक्षा में। तो चलिए इन्हें पढ़ते हैं। पुष्पदंत की प्रबंध रचना है, तो बताना है कि जो पुष्पदंत है जैन कवि, इनकी जो प्रबंध रचना कौन सी है? तो ये होगी विकल्प बी नई कुमार चरियू। छत्तीस का सही विकल्प बी होगा।
क्वेश्चन है सैंतीस।
तीस इसमें पूछा गया है बमणई माँ जानत ही बेउ एबई पढ़ियू ए चौ बेउ। तो जो ये पंक्तियां हैं तो बताना है कि किसकी पंक्तियां हैं दोस्तों ये, तो ये पंक्तियां रहेंगी आपकी सरहप्पा की। सही विकल्प यहाँ पर सैंतीस का बी होगा। तो जितनी भी पंक्तियां ये है बहुत ही अजीब तरीके से लिखी गई हैं, अर्थात भाषा ये अपभ्रंश की है, तो हमें पढ़ने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, तो आप इन्हें थोड़ा सा रट्टा मार के याद कर सकते हैं कि किस प्रकार किस कवि के द्वारा पंक्तियां कही गई हैं। अगला क्वेश्चन है अठतीस, इसमें पूछा गया है जन्म अवधि हम रूप निहारल नयन ना तिरपित भेल। तो जो ये काव्य पंक्तियां हैं किसकी हैं? तो ये होंगी आपकी विद्यापति की पंक्तियां। सही विकल्प ए होगा यहाँ पर।
अगला क्वेश्चन है उनतालीस, इसमें पूछा गया है खंड भाषा पुराण च कुरान कथित मया। तो जो ये भाषा के संबंध में कहा गया पंक्ति या कथन है किसका है? तो ये आपका रहेगा चंदबरदाई का। चंदबरदाई ने यह कथन अपने जो इनका है पृथ्वीराज रासो उसमें कहा था इन्होंने ये कथन भाषा के संबंध में। अगला जो क्वेश्चन है चालीस, इसमें पूछा गया है कुबली माला कथा के रचनाकार कौन है? तो दोस्तों अगर आपने पिछली वीडियो देखी होगी तो यहाँ पर ये वीडियो पूछा गया था और देखिए फिर से रिपीट हो गया ये प्रश्न। तो जो कुबली माला कथा है तो इसके रचनाकार उद्यतन सूरी होंगे। तो सही विकल्प यहाँ पर चालीस का बी हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है इकतालीस, इसमें पूछा गया है आठवीं शताब्दी के कवि नहीं है। तो बताना है कि निम्न में से कौन सा कवि आठवीं शताब्दी में नहीं था। तो यहाँ पर जो सरप्पा हैं तो ये आठवीं शताब्दी में थे। इसके पश्चात जो शबरपा हैं यह भी थे, स्वयंभू हैं यह भी होंगे, पर हेमचंद्र आठवीं शताब्दी से संबंधित नहीं होंगे। तो इनका जो संबंध रहेगा तो ये था बारहवीं शताब्दी से। अगला जो क्वेश्चन है ये है बयालीस, इसमें पूछा गया है उक्ति व्यक्ति प्रकरण ग्रंथ का विषय क्या है। तो दोस्तों हमने इस प्रश्न को भी विषय डिस्कस किया था। तो जो उक्ति व्यक्ति प्रकरण है इसका जो विषय रहेगा तो ये होगा व्याकरण। सही विकल्प डी रहेगा यहाँ पर बयालीस का डी। अगला क्वेश्चन है बीसलदेव रासो के रचनाकार कौन होंगे। ये प्रश्न भी रिपीटेड है, पीछे हमने इसे डिस्कस किया था। तो जो बीसलदेव रासो ग्रंथ है इसके रचनाकार है नरपति नाल। सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अधमान की रचना कौन सी है। तो प्रश्न दोस्तों ये प्रश्न भी पीछे डिस्कस किया गया था। तो जो अधमान की रचना रहेगी तो ये होगी संदेश रासक। संदेश रासक है अधमान की रचना। चवालीस का सही विकल्प बी होगा। अगला और आज का अंतिम प्रश्न है मैथिली भाषा का प्राचीनतम उपलब्ध ग्रंथ कौन सा है। तो इसे भी हमने डिस्कस किया था दोस्तों। तो जो, जो मैथिली भाषा का प्राचीनतम ग्रंथ है तो ये है आपका ए होगा, वर्ण रत्नाकर। जो वर्ण रत्नाकर है ये मैथिली भाषा का सबसे प्राचीन ग्रंथ है, तो याद रखिएगा। इस प्रकार आप देख सकते हैं किस प्रकार से प्रश्न अक्सर रिपीट होते रहते हैं और ये प्रश्न एक दूसरे से लिंक्ड होते हैं। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर अपनी वीडियो का समापन कर लेते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।